Hello students, welcome to Starmark Educare CBSE NCERT series. हाँ, मैं हूं दर्शन, आपका Physics टीचर, आपका Physics मेंटोर, और आज अपन देखने वाले Class 10 का unit light reflection and refraction. अब इस यूनिट पे जाते हुए मैं सबसे पहले आपको इसे कंटेंट से इंट्रोड्यूस कराऊंगा कि सबसे पहले तो हम लाइट का इंट्रोडक्शन देखने वाले हैं, फिर देखेंगे हम reflection क्या होता है, फिर देखेंगे हम refraction का फिनोमिनन क्या होता है, power of lenses and Snell's law के साथ में इस यूनिट को कर देंगे हम खत्म। अब ये होने के बाद में सबसे पहले इंट्रोडक्शन के से जाने से पहले मैं आपको एक बात पूछना चाहता हूं कि लाइट ये पार्टिकल है या वेव है। आप जैसे कंफ्यूज हो कि लाइट पार्टिकल है या वेव है, आज के दौर में ये कंफ्यूजन तो ठीक है, बट ये जब एटीन सेंचुरी में हुआ, 18 के एंडिंग और 19 सेंचुरी के स्टार्टिंग में ये कंफ्यूजन हुआ, तब कुछ साइंटिस्ट लोगों ने अपनी थ्योरीज आगे रखी। सबसे पहले इनमें थे न्यूटन सर। सर न्यूटन ने अपनी न्यूटन कार्पस्कल्स थ्योरी में ये बताया था कि जो लाइट है वो वेव फॉर्म में होती है, वो एक वेव के तरह ट्रैवल करती है। बट जब सर आइंस्टाइन ने नाइनटीन सेंचुरी के टाइम पे, स्टार्टिंग नाइनटीन सेंचुरी के टाइम पे फोटो इलेक्ट्रिक एक्सपेरिमेंट किया, तो उन्होंने फोटो इलेक्ट्रिक एक्सपेरिमेंट में देखा जो कि फोटोन आ रहा था, फोटोन मतलब लाइट पार्टिकल होता है, ये भी बताऊंगा किसने इंट्रोड्यूस करवाया। जब फोटोन आ रहा था उसने क्या किया, इलेक्ट्रॉन पे, जब एलिमेंट के इलेक्ट्रॉन पे एक्ट करके वो इलेक्ट्रॉन को बाहर निकाल दिया, चार्ज करके, एनर्जी दे के। अब ये इस आपको एक तौर पे समझाता हूं, आपने कैरम बोर्ड जरूर खेला होगा, है ना। कैरम बोर्ड खेलते हुए जब अपन उसमें जो गोटी होती है, जो कि उसमें स्ट्राइकर होता है, स्ट्राइकर हम क्या करते हैं, क्वीन पे मारते हैं या ब्लैक स्कॉट पे मारते हैं। अब वो मारने के बाद में जब स्ट्राइकर उस गोटी से लग रहा है तभी तो जाके वो आगे बढ़ रही है ना। मतलब कि जब फोटोन इलेक्ट्रॉन पे आके भिड़ रहा है तो वो इलेक्ट्रॉन आगे जा रहा है और इलेक्ट्रॉन क्या पार्टिकल है। तो सर आइंस्टाइन ने ये सोचा कि यार लाइट ये पार्टिकल है, बट इन दोनों के जद्दोजहद में एक साइंटिस्ट ऐसे थे जिन्होंने इनसे आगे की सोची, मतलब कि सर हाइजेनबर्ग। सर हाइजेनबर्ग, हाइजेनबर्ग ने ये बताया था कि जो लाइट है वो एक पार्टिकल से बनी हुई है जिसका नाम है फोटोन, और ये जो फोटोन है ये लाइट पार्टिकल, और ये इंट्रोड्यूस, इंट्रोड्यूस करवाया कि light particle is called as the photon, जिसको मास नहीं होता। That is why he kept the velocity 2.99 into 10 to the power 8 metre per second. हाँ, ये लाइट की वेलोसिटी है और यही फोटोन की वेलोसिटी है। अब ये जो फोटॉन्स थे ये क्या करते थे, ये कंबाइन होकर लाइट बनाते थे और ये लाइट जो थी ये वेव फॉर्म में आती थी। अब इन्होंने क्या किया, एक साइंटिस्ट की कॉन्फ्रेंस, क्या कॉन्फ्रेंस का अरेंज किया, और कॉन्फ्रेंस के अरेंज में ये निश्चित हुआ कि जिसको जिस पर्सपेक्टिव से देखना है लाइट को वो उस पर्सपेक्टिव से देखेगा। अगर एक्सपेरिमेंट में उसे एज अ पार्टिकल देखना है तो वो पार्टिकल ही देखेगा, अगर एक्सपेरिमेंट में उसे एज अ वेव देखना है तो वो एज अ वेव ही देखेगा। अगर वो वेव वाले एक्सपेरिमेंट में पार्टिकल के तौर पे देखेगा तो वो एक्सपेरिमेंट कभी काम ही नहीं करेगा, वो एपरेटस टूट जाएगा। इस तरह इनका ये हुआ। दैट इज वाई जब इन्होंने कॉम्बिनेशन किया पार्टिकल और वेव का, तब पता चला लाइट को ड्यूअल नेचर है। और लाइट ये इक्वल थी एक ऐसी चीज है कि जिसको ड्यूअल नेचर है, जैसे कि ड्यूअल नेचर मतलब कि particle as well as wave, ये दोनों तरह काम करते हैं एज साइमल्टेनियसली, पार्टिकल भी और वेव भी, बट तुम साइमल्टेनियसली दोनों भी चीजें एट ए टाइम ऑब्जर्व नहीं कर सकते। अगर तुम ये चीज ऑब्जर्व करोगे कि वेव का एक्सपेरिमेंट करते हुए पार्टिकल को ऑब्जर्व करूंगा, मुमकिन नहीं है भाई। अब ये होने के बाद में जनरल इंट्रोडक्शन ऑफ light का देता हूं कि लाइट हमें सबसे ज्यादा मिलती है सन के थ्रू, सन के रेडिएशंस के थ्रू, क्योंकि यहाँ पे हाइड्रोजन हीलियम के रिएक्शंस होते रहते हैं। हालांकि ये रिएक्शन ड्यूटेरॉन में तब्दील होते हैं। ड्यूटेरॉन जब इलेक्ट्रॉन रिलीज करता है तब वो in term of energy light energy release करता है, जिसको मास नहीं होता और it's called as the photon. और सर आइंस्टाइन के इसमें जब जो इलेक्ट्रॉन बाहर निकल रहा था उसको फोटो इलेक्ट्रॉन बोलते हैं। अब ये चीज होने के बाद में हम देखेंगे कि जो स्पीड ऑफ यूनिवर्स है वो कितनी है। अगर कोई बात करता हूं मैं स्पीड ऑफ यूनिवर्स की, तो स्पीड ऑफ यूनिवर्स है 2.99 into ten to the power eight metre per second. इतनी स्पीड ऑफ यूनिवर्स है और यही स्पीड लाइट की है। तुम सोच भी नहीं सकते, कोई फिजिकल क्वांटिटी नहीं है, कोई भी ऐसी पावर नहीं है, कोई भी ऐसा फोर्स नहीं है कि जो इस, इस तरह को क्या कर सके, अप्रोच कर सके, इस स्पीड के तक जा सके। अब ये किसने बताया पता है? सर आइंस्टाइन ने बताया अपनी थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी में कि speed of light is the ultimate speed limit in the universe, nothing with the mass can exist with the speed. जब तक के कोई भी फोर्स है, कोई भी ऑब्जेक्ट को मास है, तब तक के वो इस स्पीड तक नहीं जा सकता, या तो फिर स्पीड के आसपास भी नहीं जा सकता। आपको पता है साउंड की स्पीड भी इस स्पीड से बहुत ज्यादा कम है। अब ये था क्यूरियस कॉर्नर, बट मुझे तो देखना है आगे reflection का फिनोमिनॉन। अब reflection होता क्या है? Reflection का एक सिंपल लैंग्वेज में समझाओ तो अगर कोई लाइट रे आ रही है तो वो बाउंस होकर निकल जा रही है। आप डायग्राम में देख रहे हो कि यहाँ पर क्या हो रहा है, एक लाइट आ रही है, इस तरह लाइट आई और ये लाइट ने क्या किया, इस, इस मिरर सरफेस पे गिरी और यहां से क्या हो गई, रिफ्लेक्ट हो गई, बाउंस बैक हो गई। और इसका आगे लॉ भी हम देखेंगे, when a ray of a light fall on a smooth polish surface, surface कैसा होना चाहिए, स्मूथ होना चाहिए, पॉलिश होना चाहिए, just like a mirror, and the light rays bounce back in the same direction. जो डायरेक्शन से आई है वही डायरेक्शन में ये बाउंस बैक हो जाएगी। अब इनको नाम दिए गए, जो आने वाली रे होगी उसको बोलेंगे हम इंसिडेंट रे, और जो जाने वाली रे बोलेंगे उसको बोलेंगे हम रिफ्लेक्टेड रे। अब इनके बीच में ये एंगल परफॉर्म होते हुए इन्होंने क्या किया, एक बीच में परपेंडिकुलर डाला जिसका नाम दिया नॉर्मल। आप देख रहे हैं स्क्रीन पे किसका नाम दिया, नॉर्मल। और नॉर्मल से लेके इंसिडेंट रे तक का जो एंगल था उसको बोलते हैं एंगल ऑफ इंसिडेंट। क्या बोलते हैं, angle of incident. Same as it is reflected ray तक का जो एंगल था उसको बोलेंगे हम एंगल ऑफ reflection. अब ये चीज होने के बाद में हमें देखने का इसका लॉ क्या बोलता है। सबसे पहले तो लॉ ये बोलता है कि incident ray, reflected ray and the normal ray ये कहां होनी चाहिए, एक सेम प्लेन पे होने चाहिए। एक सेम प्लेन में मतलब कि एक सेम डायमेंशन में होनी चाहिए। अगर आप कंसिडर कर रहे हो कि रिफ्लेक्टेड रे अलग डायमेंशन में होगी, अलग अलग प्लेन पे होगी और reflection मतलब कि इंसिडेंट वाली अलग प्लेन पे होगी, तो ये पॉसिबल नहीं है, ये लॉ परफॉर्म होगा ही नहीं। अब ये चीज होने के बाद में दूसरी सबसे महत्वपूर्ण चीज है कि इसका एंगल ऑफ इंसिडेंट ये ऑलवेज इक्वल टू रहेगा एंगल ऑफ reflection से। ओके, ये इंसिडेंट रे how the determine the law of reflection determine the reflection of incident ray on a reflective surface. इसको समझाने के लिए मैंने नीचे जी फाइल भी दी है कि देखो मैंने एक क्या किया, लेजर को इसके ऊपर डी प्रोटेक्टर के ऊपर मारना शुरू कर दिया। ठीक है, ये लेजर को प्रोटेक्टर के ऊपर मारना शुरू कर दिया और जैसे जैसे मैं लेजर को मूव कर रहा हूं आप reflection एंगल देख रहे होंगे, रिफ्लेक्टेड एंगल देख रहे होंगे, सेम उतना ही एंगल पे वो क्या हो रहा है, रिफ्लेक्ट हो रहा है। तो that is कि ये लॉ काम करता है और इसी लॉ के ऊपर बहुत सारे एक्सपेरिमेंट भी होते हैं या तो फिर बहुत सारे फिनोमिनॉन भी इसके ऊपर किए जाते हैं और इसी लॉ के वजह से आज दर्शन सर आपको आपके सामने दिखाई दे रहे हैं। क्यों? क्योंकि हमें दिखाई उस तरह देता है क्योंकि जब भी लाइट रिफ्लेक्ट होके आपके आंखों पे गिरेगी तभी आपको वो दिखाई देगा। अब यहाँ पे आजू बाजू लाइट्स लगे हुए, वो लाइट्स मेरे ऊपर आके रिफ्लेक्ट हो रहे हैं आपके ऊपर, आपकी आंखों के ऊपर, that is why मैं आपको यहाँ पर दिख रहा हूँ। ये बोर भी अच्छा हम समझेंगे द आई वाले चैप्टर के अंदर। अब ये होने के बाद में आप देखो कि इमेज कहां पर भी, मतलब कि मिरर में फॉर्म कैसे होती है। अब इसके एग्जाम्पल में अगर मैं ले लूं तो मैं एक बंदा लूंगा राम, इसका नाम राम है, मिरर पे एक मिरर लूंगा। अब यहां से क्या करता हूं मैं, एक रे को पास आउट करता हूं यहां पे, ठीक है, और जो मैंने जैसे बताया था जो डायरेक्शन से रे आएगी उसी डायरेक्शन में वो क्या हो जाएगी, बाउंस बैक हो जाएगी। ओके, अब ये क्या हुई, इसी डायरेक्शन में बाउंस बैक हो गई। और एक रे और लेता हूं जो इसके नीचे जाएगी इस तरह, और ये जो एंगल से ये उसी इसमें क्या हो जाएगी, ये रिफ्लेक्ट हो जाएगी। जैसे कि हमने सुना था angle of I is always equal to angle of R, तो ये क्या हो गई, उस तरह रिफ्लेक्ट हो गई। अब मैं क्या करता हूँ यार, इनको क्या करता हूँ, एक्सटेंड कर लेता हूँ इधर, रिफ्लेक्टेड रे को मैंने एक्सटेंड कर लिया इधर, और इधर वाले रिफ्लेक्टेड रे को मैंने एक्सटेंड कर लिया इधर। अब देखो यहां पर मुझे क्या मिलेगा, वर्चुअल इमेज में, वर्चुअल वर्ल्ड में यहां पर मुझे राम का सिर मिलेगा। मतलब क्या हो रहा है कि इमेज क्या है वर्चुअल में और इरेक्ट इमेज है। क्या है, इरेक्ट इमेज है। इसमें लैटरल इन्वर्जन वाला कंसेप्ट भी आता है। अब इरेक्ट इमेज है, अब जैसे जैसे देखे देख रहे हो आप, ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस जैसे जैसे पास में आएगा, या तो फिर ऑब्जेक्ट का साइज, ऑब्जेक्ट अगर आगे आ रहा है मिरर में तो उसकी इमेज भी क्या होती जाएगी, आगे आती जाएगी। मतलब कि object distance are equal to a image distance और सेम साइज। अगर ऐसा थोड़ी है कि तुम मिरर में पास से जाके देखोगे तुम मोटे लगोगे, दूर से देखोगे पतले लगोगे, तुम जैसे हो वैसे ही दिखाएगा ना मिरर तुम्हें। तो मिरर में ऑब्जेक्ट वही शो होता है जो इक्वल साइज ऑफ अमाउंट दिखाता है, वो इक्वल साइज दिखाता है, इक्वल शेप दिखाता है। बट लार्जर इमेज क्या करती है, image form of virtual and erect करती है। ज्यादातर अमाउंट में वर्चुअल और इरेक्ट इमेज परफॉर्म करती है मिरर वर्ल्ड के अंदर, मिरर के अंदर। और हमेशा याद रखना, वर्चुअल के साथ में हमेशा इरेक्ट आएगा, वर्चुअल के साथ में हमेशा इरेक्ट आएगा, ये याद रखना हमें आगे काम में आएगा। और लैटरल इन्वर्जन वाला कंसेप्ट पता है आपको क्या होता है? लैटरल इन्वर्जन आपको अच्छा ठीक है, आपको कंसेप्ट से अच्छा आपको एग्जांपल देता हूँ। आपको क्या करना है, आपके हाथ पे खुद का नाम लिखना है और मिरर के सामने इस तरह हाथ दिखाना और खड़े हो जाना है। आप देखो कि आपका हाथ का जो नाम है लिखा हुआ वो उल्टा दिखाई देगा, है ना। अब एंबुलेंस देख लो, एंबुलेंस कभी भी एंबुलेंस के जो फ्रंट पार्ट होता है उसके ऊपर उल्टी, उल्टे डायरेक्शन में एंबुलेंस लिखा जाता है, उल्टे शब्दों में एंबुलेंस लिखा जाता है। क्यों पता है आपको? क्योंकि ट्रैफिक में जब भी वो फंसे या फिर वो कहीं जा रही हो तो जब कार सामने वाले कार वाला उसको अपने मिरर में देखता है, बैक मिरर में देखता है, तो उसे वो क्या दिखाई देती है, सीधे अक्षरों में दिखाई देती है। And it is the lateral inversion वाला कंसेप्ट। अब लैटरल इन्वर्जन मतलब क्या करता है, ये एक चीज को उल्टा दिखाता देता है, मतलब कि उसका एक्सिस चेंज कर देता है। अब ये चीज होने के बाद में हम देखेंगे कि एक क्वेश्चन की जैसे हम लॉ ऑफ reflection को यूज कैसे करेंगे। अब यहां से अगर मैं रे करता हूं इंसिडेंट, देखो पहले तो मैं गिवन लिखूंगा, कुछ सॉल्व नहीं करना है, सिर्फ कॉन्सेप्ट लगाना है, दिमाग थोड़ा सा लगाना है। देखो क्या बोला, find the angle of reflection through a second mirror. अच्छा ये M1 है मिरर वन, ये M2 है मिरर टू। अब यहाँ पे क्या करता हूं मैं 60 डिग्री के एंगल से इसको क्या करता हूं, रे, रे, रे को रिफ्लेक्ट करता हूं। मैंने एक रे डाली यहाँ पे, ये उसका नॉर्मल, ये क्या हुई रिफ्लेक्ट हुई, यहाँ पे उसका नॉर्मल, ये क्या हुई यहाँ से अगेन रिफ्लेक्ट होगी। और मुझे ये वाला जो एंगल है, ये वाला एंगल क्या करना है, फाइंड आउट करना है। अब ये वाला एंगल कितना था मुझे पता है 60 डिग्री है, तो ये वाला भी कितना होगा 60 होगा, होगा ना, क्योंकि angle of incident is always equal to angle of reflection, ये लॉ मैंने पढ़ा है। अब मैंने नॉर्मल डालने के बाद में दोनों नॉर्मल को यहाँ ज्वाइन कर दिया और देखा कि ये भी 90 डिग्री एंड ये भी 90 डिग्री, तो ये कितना होगा 90 डिग्री। और मैथमेटिकल का तुमने एक थ्योरम जरूर पढ़ा होगा, ट्रायंगल वाला थ्योरम, कौन सा ट्रायंगल 30 60 90, और ये तुमने प्रूव भी किया है कि जब ट्रायंगल में एक एंगल 90 हो, एक एंगल 60 हो, तो दूसरा एंगल जो तीसरा एंगल होगा वो कितना होगा 30 होगा। तो ये वाला एंगल कितना होगा 30 डिग्री होगा। देखा मैंने ज्यादा दिमाग नहीं लगाया, सिर्फ और सिर्फ क्या किया, एक कंसेप्ट को लगाया और कंसेप्ट को लगाने के बाद में थोड़ा सा उसमें क्या किया, दिमाग लगा ही दिया। अब ये चीज होने के बाद में हम आगे बढ़ते हैं और देखेंगे स्फेरिकल मिरर्स कैसे होते हैं। एक्चुअली ये स्फेरिकल मिरर मतलब पूरा स्पीयर नहीं होता, ये एक टुकड़ा होता है। अगर इमेजिनेशन में इसको अगर मैं जोड़ू तो ये पूरा के पूरा क्या हो जाएगा, स्पीयर हो जाएगा। इसमें कुछ पॉइंट्स होते हैं जैसे कि एपरेचर। एपरेचर मतलब कि क्या होगा पता है आपको? एपरेचर मतलब होगा कि जिसके ऊपर लाइट आके गिरेगा, जो लाइट को क्या करेगा, अपने तरफ गिराएगा, अपने तरफ कैप्चर करेगा अपने तरफ। अब इसमें होता है सेंटर ऑफ कर्वेचर, इसको बोलेंगे सेंटर ऑफ कर्वेचर। अब सेंटर ऑफ कर्वेचर क्यों? अगर मैंने इमेजिनेशन में इसको जोड़ दिया तो ये क्या बन जाएगा, एक हॉलो ग्लास बन जाएगा, एक पूरा स्पीयर बन जाएगा, हॉलो ग्लास बन जाएगा। और सेंटर से लेके उसके सरकमफरेंस का डिस्टेंस जो होता है उसे आर बोलते हैं। ओके, और आर बोलने के बाद में जो यहाँ पे आर दिखा रहा है वो क्या होगा, रेडियस ऑफ कर्वेचर हम उसको बोलेंगे। क्या बोलेंगे, रेडियस ऑफ कर्वेचर बोलेंगे। ये जो पॉइंट दिखाई दे रहा है इसको हम बोलेंगे पो, आ, पोल।
इसको बोलेंगे हम पोल, और इनके बीच में होता है focal point, F focal point. अगर डिस्टेंस देखो, सी और पी के बीच में एक है इक्वल डिस्टेंस पे फोकल पॉइंट। अब अगर इसका डिस्टेंस आर है तो इसके फोकल पॉइंट कितना होगा, टू एफ होगा। R is always equals to two F, मतलब कि टू फोकल लेंथ का distance is, is a radius of curvature. अब ये बात होने के बाद में ये जो बीच का एक्सिस दिख रहा है इसे कहेंगे प्रिंसिपल एक्सिस। अब आपको इसके लेंसेज के पार्ट, मिरर के पार्ट समझाता हूँ। अब वैसे तो मिरर क्या होता है, मिरर दो टाइप के होते हैं, एक होता है कॉन्वेक्स मिरर, एक होता है कॉन्केव मिरर। अब देखो, अब ये अगर उभरा हुआ पार्ट है तो ये है कॉन्वेक्स वाला पार्ट, और ये जो इनर पार्ट है वो क्या है, कॉन्केव वाला पार्ट। इसी तरह याद रखना है। अब अगर कोई रे आ रही है, कोई रे आ रही है तो ये क्या करेंगी, उसको फोकल पॉइंट में से डाल देंगी इस तरह। इस तरह रे अगर आ रही है कोई, ये उसे क्या कर देगी, एक पॉइंट पे क्या कर देगी, फोकस कर देगी। तो ये इसका फिनोमिनन क्या हो गया, जो हमारी कॉन्केव वाला मिरर होता है, कॉन्केव वाला मिरर जो होता है वो क्या करता है हमें बताओ, वो क्या करता है, कन्वर्ज करता है, कन्वर्ज करता है हमारे लाइट को। बट उसी तरह अगर मैं इस मिरर की बात करूं जो हमारा कॉन्वेक्स मिरर है, जबकि इधर से लाइट आ रही थी तो ये क्या कर रहा था, उस लाइट को फैला रहा था इन डायरेक्शंस में, मतलब कि क्या कर रहा था, डाइवर्ज कर रहा था। क्या कर रहा था, डाइवर्ज कर रहा था। अब देखो कॉन्केव मिरर की प्रॉपर्टी है कि वो हमेशा कन्वर्ज करेगा, और कॉन्वेक्स मिरर की प्रॉपर्टी वो हमेशा क्या करेगा, डाइवर्ज करेगा। अब ये जानने के बाद में अपने को समझना है कि रूल्स क्या होते हैं इमेज को फॉर्म करने के, बेसिक तीन ही रूल है। अब वो अगर याद रह गए तो तुम इजीली सिक्स मार्क्स स्कोर कर सकते हो तुम्हारे बोर्ड एग्जाम्स के अंदर। अब देखो यार, सबसे पहले तो ये था सेंटर ऑफ कर्वेचर, ये था फोकल पॉइंट, ये था पोल, और इसको बोलेंगे हम प्रिंसिपल एक्सिस। क्या बोलेंगे, प्रिंसिपल एक्सिस। जब भी, जब भी कोई भी लाइन प्रिंसिपल एक्सिस से क्या हो, पैरेलल हो, तो वो लाइन कहां से होते हुए गुजरेगी, वो गुजरेगी फोकल से होते हुए गुजरेगी, फोकस पॉइंट से होते हुए गुजरेगी, ये याद रखना, ठीक है। जो भी लाइन प्रिंसिपल एक्सिस से पैरेलल हो, यहां पर लिखता हूं देखो, फर्स्ट क्या है, parallel to a principal axis, line कहां से जाएगी, एफ से होते हुए गुजरेगी। दूसरा सुनो, जब भी कोई भी लाइन पोल पे आके गिरेगी, तो वो जो एंगल से आई है वही एंगल में क्या हो जाएगी, वो रिफ्लेक्ट हो जाएगी। मतलब कि अगर लाइट रे किस पे हो, पोल पे हो, तो वो reflection कैसे दिखाएगी, angle of I is always equal to angle of R की तरह दिखाएगी। अब बात सुनो, अब अगर कोई भी रे कर्वेचर पे हो, अगर कोई भी ray point of centre of curvature पे हो, तो जो इस पे वो गिर रही है उसी इसमें क्या हो जाएगी, वो फॉल बैक चली जाएगी, उसी डायरेक्शन में वो पीछे चली जाएगी। ठीक है, अब इतना पार्ट होने के बाद में अपने को देखना है कि इमेज फॉर्म कैसे करते हैं अलग-अलग ऑब्जेक्ट को अलग-अलग डिस्टेंस पर रखने के बाद में। अगर मैं यहाँ पे कंसिडर करता हूं कि मैंने क्या किया, एक ऑब्जेक्ट ले लिया जिसको मैंने इन्फाइनाइट पे रख दिया। इन्फाइनाइट ये कोई पार्ट नहीं होता, ये सिर्फ एपरेचर के बाहर ही, एपरेचर के बाहर वाला डिस्टेंस होता है हमारे लेंसेज के अंदर, हमारे मिरर के अंदर। अब मैंने इसके ऊपर क्या किया, आ, ये मेरा सी है, ये मेरा एफ है, ये मेरा पी है, ये मेरा सी है, ये मेरा एफ है, ये है पी है। अब यहाँ से एक रे तो पैरेलल चली गई, क्या हो गई, एक रे पैरेलल चली गई, और वो रे पैरेलल जाने के बाद में मुझे पता है कि वो प्रिंसिपल एक्सिस के लाइन पे जो भी पैरेलल जाता है तो वो फोकल पॉइंट से होते हुए क्या होता है, गुजरता है। फोकल पॉइंट से होते हुए वो क्या हो जाएगा, रिफ्लेक्ट हो जाएगा। ओके, तो मैंने इसको रिफ्लेक्ट कर दिया। और दूसरा जो था वो क्या हुआ था, वो फोकल पॉइंट से होके हुए जा रहा था। अब फोकल पॉइंट से होना मतलब मुझे पता है, फोकल पॉइंट से होना मतलब, अच्छा मैंने बताया नहीं, फोकल पॉइंट से हो रहा है मतलब कि वो क्या हो जाएगा, प्रिंसिपल रे को क्या हो जाएगा, प्रिंसिपल लाइन को पैरेलल हो जाएगा, इस तरह पैरेलल हो जाएगा। और मुझे ये क्या मिली है, इमेज यहां पर मिली है, इमेज यहां पर मिली है मुझे। अब इसके अगर प्रॉपर्टी की बात करूं तो सबसे पहले तो मुझे देखो इमेज क्या मिली है, between, between C and F के बीच में मिली है। इमेज का साइज, इमेज का साइज क्या है, इमेज का साइज डिमिनिश्ड है, ठीक है, डिमिनिश्ड है। उसी के बस साथ साथ मुझे इमेज क्या मिल रही है, रियल मिल रही है। रियल के साथ में हमेशा इन्वर्टेड आता है, ये बात याद रखना। ये यहाँ पे लिख के देता हूं, देखो इन्वर्टेड आता है रियल के साथ में, याद रखना, वर्चुअल के साथ में इरेक्ट और रियल के साथ में इन्वर्टेड। अब उसी तरह मैंने क्या किया, बियॉन्ड सी रखा, मतलब कि कर्वेचर पे रख, मतलब कि कर्वेचर के पॉइंट के थोड़ा थोड़ा पीछे रखा। अब यहां पर भी क्या हो रहा है, यहां पर भी लाइट आ रही है, जो पैरेलल प्रिंसिपल एक्सिस से थी वो कहां से होके गुजर रही है, वो फोकल पॉइंट से होते हुए गुजर रही है। और जो फोकल पॉइंट पे रे आ रही है वो कहां से होते हुए गुजरेगी, वो भी इस तरह आके गुजरेगी। अब ये होने के बाद में तुम यहाँ पे पॉइंट देखो, यहाँ पे मिल रही है सेम इमेज, जिसका साइज क्या है, बड़ा है, साइज क्या है, बिग है, लार्ज है। उसके बाद में क्या हो रहा है, पॉइंट क्या मिल रहा है, सी एंड एफ के बीच में मिल रहा है, और उसी के साथ साथ रियल के साथ क्या है, इन्वर्टेड भी है। हो गया, ये हो गया बियॉन्ड सी जब कोई भी ऑब्जेक्ट होगा उसके लिए। अब अगर बात करते हैं ऑब्जेक्ट कहाँ है, सी पे है, ये मैं पहले लिख लेता हूँ सी एफ पी, ओके। अब अगर ऑब्जेक्ट सी के ऊपर में है और वो पैरेलल रे अगर डाल रहा हो इसके ऊपर, और वो क्या हो रहा है, फोकल से होके गुजरेगी, फोकल पॉइंट से होते हुए गुजरेगी, है ना। अब यही चीज क्या हो रही है, फोकस पे जा रही है, फोकस पॉइंट पे जा रही है। अब ये थोड़ा सा गलत हुआ, बट ये कहाँ मिलती है, फोकस पे मिलती है इसकी इमेज। कहाँ मिलती है इसकी इमेज, फोकस पे मिलती है। अब यहाँ पे इमेज कहाँ मिल रही है, इमेज मिलेगी फोकस के ऊपर, एफ के ऊपर। उसी के साथ साथ इमेज क्या है, हाईली डिमिनिश्ड है, हाईली डिमिनिश्ड है। उसी के बाद में मेरे मैं अगर देखूं तो रियल के साथ में क्या है, इन्वर्टेड भी है। अब अगर ऑब्जेक्ट सी और एफ के बीच में हो, सी और एफ के बीच में हो, और ये अगर पैरेलल चला जाए इधर इस तरह, और उसके बाद में ये क्या चल जाएगा, एफ से चला जाएगा, और ये फोकल से चला जाएगा, तो जो एंगल से आया है ये क्या हो जाएगा, पैरेलल हो जाएगा इसको। देखो इमेज यहां पर मिल रही है, इमेज क्या मिल रही है, बियॉन्ड सी, हाईली लार्ज और बियॉन्ड सी, बियॉन्ड सी मिल रही है, रियल भी मिल रही है, इन्वर्टेड भी मिल रही है। ये होने के बाद में हम देखेंगे कि जब ऑब्जेक्ट एफ पे होता है, C F P, C F and P, जब सी पे, जब एफ पे ऑब्जेक्ट होगा तब वो क्या करेगा, पैरेलल लाइन डालेगा जो कि एफ से होते हुए गुजरेगी, और पोल पे डालेगा। और पोल का क्या था, angle of incident is always equal to angle of reflection. देखो अब ये क्या हो रही है, दोनों रे एक में के साथ में पैरेलल जा रही है, और ये इमेज क्या बनेगी, एक इनफाइनाइट पॉइंट पे बनाएगी, मतलब कि बहुत लार्ज, हाईली लार्ज इमेज मिलेगी मेरे को, highly large, highly large image मिलने वाली है। कहां मिलेगी, इनफाइनाइट पे मिलेगी, इंफिनिटी पे मिलेगी इमेज। रियल मिलेगी क्या, हाँ जी सर रियल मिलेगी, उसके साथ इन्वर्टेड भी मिलेगी। अब ये होने के बाद में जब एफ और पी के बीच में अगर कोई ऑब्जेक्ट हो तो देखेंगे, ये पैरेलल गई, ये फोकल से होते हुए गुजर गई, ये पोल पे डाली है मैंने, देखो ये जो लाइट है ये इस तरह स्प्रेड होती हुई दिखाई दी है, स्प्रेड होती हुई दिखाई, मतलब इमेज क्या मिलेगी मुझे, आगे मिलेगी क्या, कभी नहीं मिलेगी। अब मैं क्या करता हूँ, इसको थोड़ा सा पीछे क्या करता हूँ, एक्सटेंड करता हूँ इस तरह, और इस रिफ्लेक्टेड को भी एक्सटेंड करता हूँ इस तरह। देखो इस पॉइंट पे मुझे क्या मिलेगी, इमेज मिलेगी। तो यहाँ पे इमेज क्या मिल रही है मुझे, यहाँ लिखता हूँ इमेज क्या मिल रही है, वर्चुअल, उसके साथ में इरेक्ट मिल रही है। ओके सर, इमेज फॉर्म कहाँ हो रही है, इमेज कहाँ हो रही है, फॉर्म वर्चुअल वर्ल्ड में हो रही है फॉर्म, और उसी के साथ इमेज यहाँ पर इन्फानाइट पे इधर होगी, उधर वर्चुअल वर्ल्ड पे हो रही है। अब ये बात कहाँ आ गई मेरे, अब ये बात आ गई C, sorry F and P के बीच में जब ऑब्जेक्ट था तब आ गई ये बात। अब इसी के साथ साथ में हम देखेंगे कि जब भी कॉन्वेक्स मिरर के ऊपर ले, कॉन्वेक्स मिरर के ऊपर Image Formation कैसे होता है। यहाँ पर भी सेम होगा, सी होगा, एफ होगा, पी होगा, यहाँ पर भी सेम होगा, पी एफ सी, इस तरह होगा। अब अगर ऑब्जेक्ट इन्फानाइट पे हो, अगर ऑब्जेक्ट इन्फानाइट पे हो, उसके एपर्चर से दूर हो, तो देखो इसने क्या किया, पैरेलल डाली, प्रिंसिपल एक्सिस से पैरेलल जो भी जाता है वो क्या हो जाता है, एफ से निकल जाता है, एफ से निकल जाता है इस तरह, एफ डायरेक्शन से। ये इसने भी क्या किया, पैरेलल डाली, ये भी क्या हुआ, एफ से निकल गया, एफ से निकल गया। अगर मैं देखूं तो यहां पर मुझे इमेज फॉर्म हो रही है, इमेज क्या हो रही है, फॉर्म एफ पे हो रही है, उसके साथ में वर्चुअल के साथ में हमेशा इरेक्ट है, और उसके साथ में क्या है, हाईली डिमिनिश्ड है। क्या है, हाईली डिमिनिश्ड है। डिमिनिश्ड मतलब छोटा होना, ओके, हाईली डिमिनिश्ड है। अगर मैं ऑब्जेक्ट को फाइनाइट डिस्टेंस पे रखता हूं तो क्या होगा, देखो पैरेलल चली गई, ये फोकल से होते हुए निकल गई, ये क्या हो गई, फोकस से होते हुए निकल गई। अब जो जबकि मैंने पोल पे डाली है, पोल क्या करता है, इसको रिफ्लेक्ट कर देता है इस तरह, और ये इमेज मुझे कहाँ मिलेगी, देखो ये इमेज मुझे यहां पर मिलेगी। अगर मैं इसको रिफ्लेक्ट कर देता हूं इस तरह, इसको इस तरह, तो ये मुझे यहां पर इमेज मिलेगी। मतलब कि क्या मिली है, वर्चुअल के साथ में इरेक्ट, थोड़ी बड़ी है साइज में, बिग है, और उसी के साथ साथ में कहां पर मिल रही है मुझे, पी एंड एफ के बीच में मिल रही है। ओके, तो ये हमने क्या किया, इमेज का फॉर्मेशन किया बाय the laws. अब ये होने के बाद में एग्जाम्पल सुनते हुए जाओ कि कॉन्वेक्स मिरर कहाँ का यूज किए जाते हैं। बेसिकली कॉन्वेक्स मिरर इस ऐसे जगह यूज किए जाते हैं जहां पर वाइड एरिया कैप्चर करना हो, जैसे पार्किंग स्लॉट, या तो फिर तुम्हारे कार के जो साइड मिरर होते हैं, या तो फिर तुम्हारे बालकनी में जो वॉल वॉच होती है उसमें भी। और पार्किंग में नीचे देखा एक गोल मिरर लगा हुआ होता है कि जो क्या होता है, आने इधर से आने वाले को भी उधर से आने वाले को भी दिखाता है। बट उन केस ऑफ कॉन्केव मिरर ये कहाँ यूज होते हैं, ये स्मॉल अमाउंट पे यूज होते हैं कि जहां पर मेकअप आर्टिस्ट हो या डेंटिस्ट हो, या तो फिर तुम्हें लाइट को कन्वर्ज एक जगह पे करना हो, ऐसी जगह पे कॉन्केव मिरर यूज किए जाएंगे। बट अगर तुम्हें बड़ा एरिया कैप्चर करना है तो वहां पे कॉन्वेक्स मिरर ही यूज होंगे। अब ये होने के बाद में तुम इसके साइन कन्वेंशन भी सुनते हुए जाओ, क्योंकि हमें इसके एग्जाम्पल्स भी सॉल्व करना है, न्यूमेरिकल भी सॉल्व करना है। अब अगर मैं कार्टेशियन कोऑर्डिनेट सिस्टम की तरह सोचूं और यहाँ पे मैं एक, अ, फोर क्वाड्रेंट ग्राफ बना लूं, तो मुझे पता है कि ये है y, X Y prime X prime. इस क्वाड्रेंट में दोनों पॉजिटिव हो गए, इस क्वाड्रेंट में एक निगेटिव एक पॉजिटिव होगा, इस क्वाड्रेंट में दोनों निगेटिव हो गए, इस क्वाड्रेंट में एक निगेटिव एक पॉजिटिव होगा, ये निगेटिव होगा। ओके, इस तरह होगा। अब मिरर की इसमें देखो, मिरर में जो अपर पार्ट में जितने भी क्वांटिटी लोगे वो क्या होगी, हमेशा पॉजिटिव होगी, और इधर के पार्ट में जब भी लोगे वो क्या होगी, पॉजिटिव होगी। बट अगर तुम अपोजिट पार्ट में ले रहे हो निगेटिव और नीचे के पार्ट में ले रहे हो तो निगेटिव हो रही है। In the case of concave mirror the focal length is always negative. Focal length हमेशा कॉन्केव मिरर के चक्कर में क्या रहेगी, निगेटिव रहेगी, बट जो यू म्यू रहेगा, म्यू वो भी क्या रहेगा, वो पॉजिटिव रहेगा। अब ये होने के बाद में आप देखो कि यहाँ पर कॉन्वेक्स मिरर में जो भी लेंथ ऑफ कॉन्केव मिरर है, फोकल लेंथ जो कॉन्वेक्स मिरर है वो हमेशा पॉजिटिव रहेगी। उसके साथ साथ म्यू क्या रहेगा, वो भी हमेशा क्या रहेगा, पॉजिटिव ही रहेगा, क्योंकि वो पॉजिटिव डायरेक्शन में ही हम क्या कर रहे हैं, इसको कैरी कर रहे हैं। अब ये होने के बाद में अपने को क्या करने का, इसके एग्जाम्पल सॉल्व करने के, देखो मिरर फॉर्मूला का अगर एग्जाम्पल सॉल्व करना है तो मिरर फॉर्मूला का फॉर्मूला ये है, क्या है, one upon F is always one upon V plus one upon mu, इस तरह है। जो वी है वो है वो है इमेज डिस्टेंस, और जो म्यू है वो है ऑब्जेक्ट डिस्टेंस। और इसके ही साथ में जब तुम्हें इमेज का क्या साइज वगैरह निकालना बोलो, या फिर कोई भी क्वेश्चन है इमेज के थ्रू कि इमेज का साइज निकालो या इमेज कहाँ है वो निकालो, तो वो कहाँ से निकालेंगे, वो निकालोगे मैग्निफिकेशन के फॉर्मूला से। और मैग्निफिकेशन का फॉर्मूला ये बताता है M is equal to H I upon H O. It's not a height, it's a height of image upon heights of object. और इसी को ही अगर तुम्हें इमेज डिस्टेंस और इसमें लेना हो तो ये कैसे लोगे, माइनस वी अपॉन म्यू। याद रखना है साइन कन्वेंशन, जब लेंसेज करोगे इसका उल्टा हो जाना है। अब ये होने के बाद में अपने को एक न्यूमेरिकल सॉल्व करना है। सबसे पहले अपन क्या लिखेंगे, गिवन लिखना शुरू करेंगे। ओके, गिवन देखो क्या बोला है, the object is a place at a distance of 15 centimetre. Okay, mu दिया हुआ है मुझे कितना, 15 सेंटीमीटर है। एज डाइवर्जिंग, अब यहाँ पे देखो क्या हुआ है, डाइवर्जिंग मिरर यूज किया गया है वर्ड। अब डाइवर्ज कौन करता है, कॉन्वेक्स मिरर यूज करता है। अब यहाँ पे देखो कॉन्वेक्स मिरर यूज कर रहा है तो यहाँ पे म्यू क्या होगा, निगेटिव होगा। म्यू क्या होगा, निगेटिव होगा। और कॉन्वेक्स मिरर में हमेशा जो फोकल लेंथ होती है वो क्या होती है, पॉजिटिव होती है। अब ये होने के बाद में अपने क्या बोला है, नेचर पोजीशन फाइंड आउट करने को बोला है इमेज की। अब जो मतलब कि इनडायरेक्टली we निकालने को बोला है, तो कैसे निकालोगे, फॉर्मूला है one upon F is equal to one upon V minus और प्लस प्लस वन अपॉन म्यू, इस तरह फॉर्मूला। देखो मैंने पहले ही बताया था साइन को फॉर्मूला याद रखना है, यहाँ पे प्लस दिया गया है। अब ये फॉर्मूला याद रखने के बाद में सिंपली यहाँ पे तुम्हें क्या करना है, यहाँ पे वैल्यू पुट डाउन करना, one upon six is equal to one upon V माइनस, मैंने प्लस माइनस डायरेक्टली माइनस लिख लिया, वन अपॉन फिफ्टीन। अब जबकि ये हमें मैथमेटिकल का बेसिक कानून पता है कि जो भी चीज निकालनी है वो इक्वल टू के एक तरफ रखा जाता है और बाकी सारी चीजें क्या की जाती है इक्वल टू की दूसरी तरफ ले जा, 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 जाती है। अब यहाँ पे क्या होता है, one upon six plus one upon fifteen is equal to one upon V. अब यहाँ पे तुम इस फ्रैक्शन को, अ, एलसीएम के मेथड से सॉल्व कर सकते हो। मैं एलसीएम के मेथड लगाऊंगा, तुमने क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करके सॉल्व कर लेना है। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे देखो five plus two upon thirty इस तरह आया है और ये क्या है वन अपॉन वी। और इसके ही अगर मैं आंसर निकालूं तो ये सेवन बाय थर्टी आने का और वी की वैल्यू कितनी मिलेगी मुझे थर्टी बाय सेवन। अब मुझे क्या निकालना है, मैग्निफिकेशन का फॉर्मूला निकालना और मैग्निफिकेशन से मुझे इमेज की साइज मिल जाएगी माइनस वी अपॉन म्यू। अब यहाँ पे देखो माइनस वी कितना दिया हुआ है, यहाँ पे क्या दिया हुआ है देखो minus thirty by seven upon fifteen. अभी मैं यहाँ से इसको डायरेक्ट भाग तोड़ दूंगा, फिफ्टीन वन जा फिफ्टीन, फिफ्टीन टू जा थर्टी, तो ये माइनस टू बाई सेवन आया है वैल्यू। अब इसको आपको बताना है बाय द फॉर्मूला कि इसकी इमेज की साइज कौन सी होने वाली है। बाय द वे आपको एक साइज बता दूं, मैं साइज कन्वेंशन बता दूं। देखो अगर m ये जीरो से बड़ा है और इससे छोटा है तो ये डिस्टिंक्ट है, मतलब कि क्या है डिमिनिश्ड है। अगर m ये जीरो से भी छोटा है तो ये क्या है हाईली डिमिनिश्ड है। अगर m ये इक्वल टू वन है तो ये इमेज की साइज इक्वल रहेगी। अगर m वन से बड़ा है तो वो हाईली डिमिनिश्ड, मतलब कि हाईली लार्ज होने वाला है। अब ये चीजें याद में रखने के बाद में अब तुम्हें तुम्हारा इतना सा होमवर्क है कि तुम्हें कमेंट आउट मुझे करके बताना है कि इसका साइज क्या होने वाला है। अब आगे देखेंगे सेकंड क्वेश्चन। अब सेकंड क्वेश्चन में देखो कि गिवन क्या दिया हुआ है। गिवन दिया हुआ है कि ऑब्जेक्ट डिस्टेंस मतलब कि म्यू दिया हुआ है तुम्हें 20 सेंटीमीटर पे, जो हमेशा निगेटिव होता है। Form a concave mirror of the focal length. हाँ, कॉन्केव मिरर और कॉन्केव मिरर की फोकल लेंथ हमेशा निगेटिव में होती है 10 सेंटीमीटर। अब यहाँ पर भी तुम्हें v निकालने को बोला गया है तो फॉर्मूला लगाओगे directly one upon F is equal to one upon V plus one upon mu, हो गया फॉर्मूला। अब देखो one upon minus one upon ten is equal to one upon V minus one upon twenty. V निकालना है, सिंपली इसको इधर लेके आ जाओ, minus one upon ten plus one upon twenty is equal to one upon V. Again similar, तुम्हें एलसीएम का फॉर्मूला लगाना है और इसका आंसर फाइंड आउट करना है और सेम एम का भी फॉर्मूला लगाना है। तो मैं ये आपके भरोसे छोड़ता हूँ आगे का, आप आगे कर सकते हो क्योंकि आपको प्रैक्टिस करना बहुत जरूरी है। और हाँ, ये होमवर्क लेते जाओ, ये क्या करते जाओ, ये होमवर्क लेते हुए जाओ क्योंकि ये सेम एज इट इज पहले क्वेश्चन की तरह ही है, बट मैंने इसमें क्या किया नंबर थोड़े चेंज कर दिए, तो इसका नंबर तुम्हें बताना है मुझे, इसका आंसर कितना आने वाला है नीचे कमेंट करना है। अब देखो यार question, a name of the type of the mirror in the following situation. Headlight में कौन सा मिरर यूज होता है पता है आपको? इसको जानने के लिए क्या करना चाहिए, पहले फिनोमिना समझिए। हेडलाइट क्या करता है, लाइट को स्प्रेड करता है, मतलब कि लाइट को बढ़ा देता है, डाइवर्ज कर देता है। तो यहाँ पे कौन सा मिरर कौन सा डाइवर्ज करता है, वो बोलता है कॉन्वेक्स।
स्लाइड मिरर, जो साइड मिरर में भी देखो तुम्हें बहुत सारा एरिया कवर करने को देता है, तो वहां पर भी क्या होने वाला है, कॉन्वेक्स ही होने वाला है। But solar furnace, solar furnace में क्या करता है कि वो जो स्लाइड पे जितनी भी एनर्जी आ रही है उसको क्या करता है, एक पॉइंट पे फोकस करता है। मतलब कि क्या हो रहा है, फोकस कर रहा है। फोकस कौन करता है, कन्वर्जिंग मिरर। कन्वर्जिंग मिरर कौन सा है, कॉन्केव मिरर। कन्वर्जिंग मिरर कौन सा है, कॉन्केव मिरर है। अब ये होने के बाद में मैं नेक्स्ट फैक्ट की तरफ चलूंगा जिसका नाम है Refraction. अब Refraction क्या होता है, Refraction स्पेशली दो मीडियम के अंदर से जब लाइट गुजरती है तो वो फिनोमिनॉन को बोलते हैं refraction. Refraction is the bending of a light as it pass from the transparent substance into the another. अब दोनों भी सब्सटेंस क्या हो गए, ट्रांसपेरेंट हो गए। इसके आगे टाइप भी गिरते हैं कि Refraction के टाइप क्या क्या होते हैं। When the light travel through a different material like air, water, glass, its speed is changes. इसकी स्पीड क्या होती है, इसकी स्पीड चेंजेस होती है क्योंकि ये बेंड होती है अपने, आ, अपने नॉर्मल की तरफ, ये क्या होती है, बेंड होती है, और इसी फिनोमिनन को बोलते हैं Refraction. अब ये जो Refraction phenomena है इसका भी लॉ है और सेम लॉ है। देखो इसमें दोनों plane, angle of incident, angle of refraction, angle of मतलब कि ray of reflected ray, sorry refracted ray, और उससे के बाद में इंसिडेंट रे, ये सारी की सारी चीजें कहाँ होनी चाहिए, सेम प्लेन पे होनी चाहिए। और दूसरी बात सुनो, इनका अगर रेशियो लिया जाए साइन का, साइन ऑफ आर लिया जाए अपॉन साइन ऑफ आई, ये ऑलवेज क्या होगा, वन होगा। कितना होगा, कांस्टेंट होगा, वन होगा। और यही आगे क्या बताता है, स्नेल्स लॉ, यही आगे प्रूफ कराता है। अब ये एकदम बेसिक सा लॉ है, लॉ ऑफ Refraction का। The incident ray are a refracted ray and the normal to the interface of the media at the point of incidence are all in the same plane, जैसे मैंने बताया। The ratio of a sine of the angle of incident to the sine of the angle of a refraction is a constant. अगर मैं रेशियो लूं दोनों चीज का तो ये मुझे क्या मिलेगा, कांस्टेंट ही मिलेगा, जो कि स्नेल्स लॉ बताते हैं। हम आगे स्नेल्स लॉ को भी देखेंगे। अब देखो यार, क्या पॉसिबल है अभी के टाइम पे, पॉसिबल है कि रामायण और महाभारत को हम हमारे आंखों से देखें? बिल्कुल। अगर मैं कंसिडर करूं कि चार सौ, 400 साल पहले या 400 लाख साल पहले या 1 बिलियन साल पहले रामायण या महाभारत हमारे अर्थ पे भी होगी, और मैं 1 बिलियन लाइट ईयर दूर जाके एक प्लेनेट पे बैठे हुए देखता हूं तो मुझे रामायण महाभारत दिखेगी, क्योंकि हमें दिखता ही इसके वजह से, क्योंकि हर लाइट रिफ्लेक्ट होके हमारे आंखों पे गिरते तभी हमें दिखाई देता है। और जबकि हम जो तारे देखते हैं या तो फिर रात में स्काई वॉचिंग पे जाते हैं तो हमें भी वो जो तारे दिख रही है वो अभी के कंडीशन में अगर हम वहां होते तो वहां नहीं होते। बहुत कंफ्यूजिंग है यार। देखो सिंपल केस में बताता हूं, अगर हम अभी जुपिटर देख रहे हैं तो हम 27 मिनट पुराना जुपिटर देख रहे हैं। क्यों? क्योंकि लाइट को रिफ्लेक्ट होके हमारे अर्थ पे आने के लिए 27 मिनट लगते हैं। वैसे ही जो लाइट जब महाभारत और रामायण के टाइम पे हमारे अर्थ पे आई होगी तो वो भी लाइट रिफ्लेक्ट होके स्पेस में कहीं ना कहीं गई होगी ना। जैसे हम तारे देखते हैं वैसे भी कोई ना कोई हमें देख रहा होगा, तो वो देख रहा होगा कि अभी अरे यार यहाँ पे तो सबसे बड़ी वॉर चल रही है, तो ये पॉसिबल है। बट तुम्हें कहाँ जाना पड़ेगा, उतने बिलियंस ऑफ लाइट ईयर्स दूर जाना पड़ेगा वो चीज को देखने के लिए। अब इसी को देखते देखते ग्लास स्लैब में से Refraction कैसे होता है हम वो देखेंगे। सबसे पहले तो यहाँ पे तीन मीडियम की जरूरत होगी। सबसे पहला होगा एयर, दूसरा होगा ग्लास और तीसरी होगी एयर। जब भी लाइट इंसिडेंट हो रही थी तो वो इंसिडेंट होने के बाद में नॉर्मल की तरफ जब भी बेंड होती है तब वो सेकंड मीडियम की तरफ होती है और उसी के बोलते हैं रिफ्रैक्टेड रे, उसको बोलते हैं। बट वो रिफ्रैक्टेड रे जब भी मीडियम चेंज करेगी, अगेन एयर मीडियम में जाएगी तो वो अवे हो जाएगी, किससे, नॉर्मल से थोड़ी दूर बेंड हो जाएगी। देखो अब उसी को बोलेंगे इमरजेंट रे, और इनके बीच में जो एंगल होता है इसको बोलते हैं इंसिडेंट एंगल, मतलब angle, ray of angle incident, इसको बोलते हैं रिफ्रैक्टेड एंगल, इसको बोलते हैं इमरजेंट एंगल। अब ग्लास स्लैब के अंदर से इसी तरह क्या होते हैं, बेंड होते हैं। यहाँ पर तुम देख सकते हो कि लाइट आ रही है, बेंड हुई एंड अगेन इट्स बेंड। अब ये नॉर्मल की तरफ ही बेंड होगी और नॉर्मल के अवे ही ये क्या होगी, बाहर जाएगी। But at a same time, at a same time यहाँ पर एक रे क्या होती है, रिफ्लेक्ट होती है। एक रे क्या होती है, एक थोड़ा सा पार्ट क्या होता है यहाँ पे रिफ्लेक्ट होता है। बट हमें इसी पार्ट की कंसिडर करना है कि जब तीन पार्ट में से ये होता है, रिफ्रैक्टेड रे जाती है आगे। अब बात सुनो लेंसेज की, अब बात करते हैं लेंसेज की। जैसे कि हम मिरर में देख रहे थे कि कॉन्वेक्स जो मिरर होता है वो क्या करता है, डाइवर्ज करता है। बट यहाँ जो कॉन्वेक्स लेंस होती है वो क्या करती है, कन्वर्ज करती है। कंफ्यूज नहीं होना है। Convex lens is converges to a on a focal point, और जो कॉन्केव लेंस होगी वो क्या करेगी, डाइवर्ज करेगी। जैसे कि आप देख रहे हो यहाँ पे मैंने क्या किया, एक ऐसा मिरर ले लिया और दूसरा ऐसा कॉन कॉन्वेक्स मिरर ले लिया। तो ये क्या करेंगे, जब जो लाइन डाइवर्ज हो रही है तो कॉन्वेक्स लाइन क्या करेगी, उसको अंदर से कर लेगी। देखो अंदर से तो ये कॉन्केव मिरर ही है ना, अंदर से ये वाला पार्ट तो कॉन्केव मिरर ही है ना, तो कॉन्केव मिरर तो फोकस करेगा, तो ये फोकस कर रही है। But in the case of this देखो आ भी रही है तो किसके तरफ, कॉन्केव की तरफ। तो कॉन्केव क्या, कॉन्केव मिरर क्या करेगा, उसको कन्वर्ज करेगा, बट जा किधर से रही है, देखो कॉन्वेक्स है, कॉन्वेक्स करेगा, डाइवर्ज करेगा। तो इसी तरह ये लेंसेज का फॉर्मूला है। अब लेंसेज में हमेशा हमेशा याद रखना है कि कॉन्वेक्स लेंस अगर बोला हो पेपर में या क्वेश्चन में कॉन्वेक्स लेंस बोला हो तो वो हमेशा कन्वर्ज करेगी, और कॉन्केव लेंस बोली हो तो वो हमेशा क्या करेगी, डाइवर्ज करेगी। बट यार इतना सारा कंसेप्ट हम पेपर में देखेंगे कहाँ पे, तो Starmark Educare ऐप के ऊपर फ्री टेस्ट अवेलेबल है, नीचे लिंक डिस्क्रिप्शन में जाओ, क्लिक आउट करो और डाउनलोड करो और अटेंड करो टेस्ट, क्योंकि टेस्ट से जो रिजल्ट आएगा उससे तुम्हें समझेगा कि तुम्हारा स्टडी एनालिसिस कहाँ ज्यादा स्ट्रॉन्ग है और कहाँ ज्यादा वीक है, और तुम वहां पर लाइव लेक्चर भी अटेंड कर सकते हो उसी के रिगार्डिंग। अब मैं बढ़ता हूँ आगे और देखता हूँ कि इमेज फॉर्म कैसे होती है लेंसेज के थ्रू। अगर मैं बात करूं कि जहां पर मेरे मिरर में सी एफ पी थे, यहाँ पे मेरे हो गए two F prime, F prime, F and two F. और जब भी मैं इमेज का रखा, मैंने इमेज मैंने टू एफ के बियॉन्ड रखा है, तो यहाँ पर मुझे पता चला है कि जो सेंटर होता है, जो इसका सेंटर होता है उसको बोलेंगे ऑप्टिकल सेंटर।
उसको बोलेंगे हम ऑप्टिकल सेंटर। अब इसी के साथ साथ में जब भी प्रिंसिपल एक्सिस से कोई भी रे लेंसेज पे गिरेगी तो वो क्या होगी, वो एफ पॉइंट पे, उसके फोकल पॉइंट पे जाके क्या होगी, गिरेगी, वहां पर फोकल पॉइंट पे जाके फोकस होगी। और जो भी लाइट ऑप्टिकल सेंटर से निकलेगी वो स्ट्रेट चली जाएगी, ऑप्टिकल लाइन से जाने वाली स्ट्रेट चली जाएगी। अब यहाँ पे वो स्ट्रेट जाने के बाद में देखो, जब भी मैंने ऑब्जेक्ट को कहाँ रखा है, ऑब्जेक्ट को मैंने ओ पॉइंट पे रखा है और मुझे इमेज क्या मिली पता है, इस, इस पे बियॉन्ड, इन दोनों के बीच में एफ और टू एफ के बीच में मुझे इमेज मिली है। बट इमेज कैसी है, इमेज है रियल और इरेक्ट है। इरेज वेट इमेज रियल के साथ में हमेशा इन्वर्टेड आती है। देखो ना यहाँ पे सीधी दिखाई दे रही है इमेज, मतलब कि सॉरी ऑब्जेक्ट सीधा है और इमेज कहाँ दिखाई दे रही है, उल्टी दिखाई दे रही है, और जो साइज है वो छोटा है। अब यहीं मैं बात करूं अगर दूसरी इसकी, तो मैं क्या करता हूं, ओ को टू एफ पे रखता हूं। कहां पर रखता हूं, ऑब्जेक्ट पॉइंट ऑब्जेक्ट को टू एफ पे रखता हूं। तब भी मैंने क्या किया, पैरेलल डाली, एक रे पैरेलल डाली, पैरेलल जब गई है तब एफ से होते हुए गुजरी है हमेशा, और जब भी ऑप्टिकल सेंटर से होते हुए गुजरे स्ट्रेट जो लाइन से आ रही है उसी लाइन पे आगे फॉरवर्ड हो रही है। अब आगे जब फॉरवर्ड हो रही है तो मैंने देखा कि ऑब्जेक्ट का बना है मेरा टू एफ पे बना है, टू एफ प्राइम पे जब भी मेरा ऑब्जेक्ट रहेगा तो वो टू एफ मतलब कि सेकंड फोकल लेंथ पे क्या होगा, वो फोकस हो जाएगा। अब यहाँ पे देखो तुम कि सेम साइज मिल रही है, ओके, बट रियल के साथ में इन्वर्टेड भी मिल रहा है। अब ये कहाँ मिल रही है, टू एफ पे मिल रही है। बट अगर मैं ऑब्जेक्ट को रखता हूँ टू एफ प्राइम और एफ प्राइम के बीच में, तो अब देखो मुझे क्या होता है, पैरेलल गई, पैरेलल से गई तो एफ के एफ में से चलेगी। अगर पॉइंट ऑब्जेक्ट में से जा रही है, ऑप्टिकल पॉइंट में से जा रही है, तो वो क्या हो जाएगी, स्ट्रेट चली जाएगी, और मुझे प-, मेरा जो इमेज है वो कहाँ मिलेगा, बियॉन्ड टू एफ मिलेगा, जो सेकंड फोकल लेंथ है उसके बाद में मिलेगा। और इमेज का साइज क्या होगा, बड़ा होगा, रियल होगी बट इन्वर्टेड होगी। अब इसी के साथ साथ अगर मैं एफ प्राइम पे, इस डायग्राम में देखो, एफ प्राइम पे अगर ऑब्जेक्ट को रखता हूं तो मैंने पैरेलल डाली, एफ से होते हुए गुजर गई, उसी के साथ साथ मैंने, अ, ऑप्टिकल पॉइंट में से डाली तो वो ओ में से डायरेक्टली इंसर्ट हो गया, आगे चली गई, आगे बढ़ गई। अब मुझे इमेज क्या मिलेगी, इमेज मुझे मिली है इन्फानाइट पे, इमेज मिले मुझे मिली है इन्फानाइट पॉइंट पे मिली है, और उसी के साथ में रियल के साथ में इन्वर्टेड भी मिली है। बट अगर मैं बात करता हूँ कि मैं अगर इसको रखूँ एफ और ऑप्टिकल इसके बीच में रखता हूँ, तो मैं देखा कि मैंने सेम जैसे मैंने सिक्स केस में देखा था, मेरे छठे केस में देखा था कॉन्वेक्स मिरर के लेंस में, सॉरी कॉन्केव मिरर के इसमें देखा था कि इमेज मुझे क्या मिल रही थी, वर्चुअल मिल रही थी। तो यहाँ पर भी मुझे क्या मिल रहा है सिक्स इसमें, मतलब कि यहाँ पर मुझे इमेज क्या मिल रही है, देखो यहाँ पे पैरेलल गई, एफ से होते हुए गुजर गई, यहाँ से इससे गई, ये गई। अब ये क्या कर रही है, स्प्रेड हो रही है, ऑप्टिकल पॉइंट में से जैसी रह गई वो स्प्रेड हो रही है, वो आगे चल के कहीं मिलने नहीं वाली, वो बड़ी हो जाएगी। बट मैंने क्या किया, उसको उसके जो रिफ्लेक्टेड रे थे, रिफ्रैक्टेड रे थे, उसको क्या किया मैंने पीछे एक्सटेंड कर लिया और एक पॉइंट फोकस किया और मुझे जब पॉइंट मिला तो वो वर्चुअल के साथ में इरेक्ट मिली और उसी के साथ साथ पॉइंट ऑब्जेक्ट कहाँ मिला, टू एफ प्राइम से एफ प्राइम के बीच में मिला है। अगर मैं बात करता हूँ कॉन्केव लेंसेज की, जो हमारे कॉन्केव लेंसेज जो डाइवर्ज करते हैं, तो ये हमेशा मुझे इमेज कौन सी देंगे, वर्चुअल देंगे और इरेक्ट देंगे, और इनकी इमेज जो रहेगी वो हाईली डिमिनिश्ड रहेगी। कैसे रहेगी, हाईली डिमिनिश्ड रहेगी। देखो यहाँ पे मैंने इमेज रखी है एफ पे, टू एफ पे रखी है, और इसी के साथ में जैसे ही मैंने पैरेलल डाली है तो पैरेलल से वो क्या हो गई है, वो डाइवर्ज हो चुकी है, और यहाँ से जो ऑप्टिकल्स में जा रही है वो ऑप्टिकल्स के थ्रू ही चली जाएगी। यहाँ पर पैरेलल डाली वो डाइवर्ज हो गई, और मैंने जब इनके जो रिफ्रैक्टेड रे थे उनको मैंने एक्सटेंड करके देखा तो मुझे कहाँ मिली वो एफ प्राइम और ओ के बीच में ऑप्टिकल, देखो एफ प्राइम और ऑप्टिकल सेंटर के बीच में मुझे इमेज मिली है और बहुत छोटी इमेज मिली है, एकदम हाईली डिमिनिश्ड मिली है। तो इसी तरह हम लेंस में Image Formation कर सकते हैं। तो इसी की तरह सेम एज इट इज, जैसे मिरर फॉर्मूला में मिरर के इसमें हमने साइन कन्वेंशन देखे थे, पॉजिटिव कौन सा लेना है, निगेटिव कैसे लेना है, सेम एज इट इज वैसे ही यहाँ पर है। बट यहाँ पे एक केस है, यहाँ पे कॉन्वेक्स लेंस की जो फोकल लेंथ होगी वो ऑलवेज पॉजिटिव होगी और कॉन्केव लेंस की फोकल लेंथ हमेशा क्या होगी, निगेटिव होगी। अब इसी के साथ साथ में जो अपर पार्ट में हम जितने भी ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस वगैरह मेजर करेंगे तो वो क्या होगा, पॉजिटिव होगा, लोअर पार्ट में निगेटिव होगा, जो इधर पार्ट में वो निगेटिव होगा और जो सामने है वो क्या होगा, पॉजिटिव होगा। मतलब कि F and two F is a positive direction, to two F prime and F prime is an negative direction. अब निगेटिव साइन होगा उसका। अब हम देखते हैं लेंस फॉर्मूला क्या होने वाला है एंड मैग्निफिकेशन फॉर्मूला भी देखेंगे। वहां पर हम जब देख रहे थे मिरर के केस में, तब वहां पे ये जो साइन था ये प्लस में था, यहाँ क्या है, माइनस में है। और उसी के साथ में मैग्निफिकेशन का भी फॉर्मूला क्या था, यहाँ पे प्लस था, वहां पे माइनस था, यहाँ पे क्या है, प्लस दिया गया है। अब ये चीजें अपने क्या करना है, अप्लाई करना है। तो देखो अप्लाई करेंगे, मैं एक क्वेश्चन करके दिखाऊंगा, एक या दो क्वेश्चन करके दिखाऊंगा आपको, उसको क्या करना है, आपको वो रिपीट रिपीट करने हैं। अब देखो सबसे पहले तो हम शुरुआत करते हैं हमारे प्रथा के अनुसार गिवन लिखने की। अब गिवन हम जब लिख रहे हैं तब देखो सबसे पहले क्या बोला, an object is a place at a distance of 10 centimetre from a converging lens, object distance, okay U दिया हुआ है 10 centimetre. Converging lens, converging lens मतलब क्या होता है, कॉन्वेक्स लेंस, क्योंकि कॉन्वेक्स मतलब कन्वर्ज कर रहा है ना, एक जगह फोकस कर रहा है। ओके, तो म्यू का हमेशा क्या होगा, निगेटिव होगा। मैंने पहले ही बताया म्यू हमेशा निगेटिव लेना है, जुगाड़ है भाई, म्यू हमेशा निगेटिव लेना है। Of a focal length 5 centimetre, इसकी जो एफ होती है वो पॉजिटिव होती है 5 centimetre. Find the nature and the position of the image. आपको क्या करना है, इसका एम निकालना है और वी निकालना है। अब चलो, अब 1 upon F is equal to 1 upon V minus 1 upon mu था, इस तरह फॉर्मूला था। मैंने डायरेक्टली क्या किया, इसमें डायरेक्टली वैल्यू डाल दी, one upon five is equal to one upon V plus one upon ten, इस तरह वैल्यू डाल दी। मुझे निकालना क्या है, पहले तो v निकालना है, तो मैं टेन को क्या कर लूंगा, इक्वल टू के अपोजिट साइड में लेके जाऊंगा। तो यहाँ पे मुझे one upon five minus one upon ten is equal to one upon V मिल रहा है। क्या मिल रहा है, वन अपॉन वी मिल रहा है। अब मुझे ये क्या करना है, यहाँ पे एलसीएम के थ्रू निकालना है, एलसीएम मेथड अप्लाई करनी है और एलसीएम की मेथड के थ्रू इसको निकालना है। अब आप क्रॉस मल्टीप्लीकेशन के थ्रू भी इसको निकाल सकते हो। अब बेसिकली अगर एलसीएम के थ्रू अगर मैं निकालना चाहूँ तो मुझे यहाँ पर मिलेगा, देखो ये आ गया two minus one by ten, इस तरह आ गया, तो ये आ गया वन अपॉन वी, तो ये क्या हो गया वन बाय टेन आ गया। ओके, वन बाय टेन आ गया, आज होते दस और एक एक दस, ठीक है, ओके। अब ये आने के बाद में मुझे v कितना मिला है, मुझे दस मिला है। V कितना मिला है, दस मिला है। और m का क्या फॉर्मूला है, m is equal to v by mu है। अब v क्या है, m क्या है मेरा, v क्या है मेरा, टेन मिला है, और म्यू क्या है मेरा, म्यू कहाँ गया मेरा, हाँ म्यू माइनस टेन है। अब ये कट गया, सॉरी म्यू भी टेन है, म्यू टेन है, वो मैंने सिर्फ माइनस लिया है। Okay, m is equal to कितना मिला है मुझे, माइनस वन मिला है। देखो म्यू की वैल्यू हमेशा माइनस में लेनी है, माइनस वन मिला है। अब माइनस वन का क्या मीनिंग होता है ये तुम्हें अच्छे से पता ही होगा, क्योंकि मैंने मैग्निफिकेशन में पढ़ा ही है कि कैसे इसका आंसर तुम्हें ढूंढना है कि इसकी इमेज की साइज क्या होने वाली है, माइनस का मीनिंग क्या होता है। मैंने पहले ही जब मिरर में समझा रहा था, मिरर में ही जो फॉर्मूला एम के लिए है as it is same to same formula यहाँ पर भी अप्लाई होंगे, जो कंडीशंस थी यहाँ पर भी अप्लाई होगी। तो जाओ पहले देखो और फिर मुझको बताओ, यहाँ नीचे कमेंट करके बताओ कि जो फॉर्मूला क्वेश्चन का आंसर है वो क्या होने वाला है। अब ये होने के बाद में सेकंड क्वेश्चन देखते हैं। An object is placed at a distance 20 centimetre. Okay, जो मुझे म्यू दिया गया है मेरे गिवन में, गिवन में म्यू दिया हुआ है, वो कितना दिया हुआ है, माइनस ट्वेंटी सेंटीमीटर इतना दिया हुआ है। डाइवर्जिंग लेंस दिया हुआ है। अच्छा डाइवर्जिंग लेंस, अब डाइवर्जिंग लेंस मतलब कौन से होते हैं, कॉन्केव लेंस, जिसकी फोकल लेंथ हमेशा निगेटिव होगी, minus five. Find the nature and the image size. चलो लगा दो, n upon f is equal to one upon v minus one upon mu. Directly formula में वैल्यू पुट डाउन करूंगा, minus one upon five is one upon v minus one upon twenty, ये हो गया प्लस, माइनस माइनस का हो गया प्लस। अब ये होने के बाद में इसको इधर लेके आओ, आगे लेके वन अपॉन वी। अब सेम एज इट इज पहले के क्वेश्चन की तरह ही सॉल्व करना है, एलसीएम लेना है और एम निकालना है, वी मिलेगा फिर एम निकालना है। ये मैं तुम्हारे भरोसे छोड़ता हूँ भाई, तुम्हें करना है। ओके, मैं बढ़ता हूँ आगे और देखता हूँ और एक क्वेश्चन जो कि higher order thinking hot question है, और इसी को हम न्यूमेरिकल भी सॉल्व कर सकते हैं, बट हमें न्यूमेरिकल सॉल्व करने से अच्छा ये एमसीक्यू में अगर आए तो हमें दिमागी तौर पे कैसे सॉल्व करना है, या तो फिर हायर ऑर्डर थिंकिंग को कैसे सॉल्व करते हैं। देखो अब सबसे पहले क्या दिया हुआ है कि a light candle placed on a metre scale at a eight centimetre mark. Okay, metre scale मतलब कितनी होती है, कितनी सेंटीमीटर होती है उसमें, हंड्रेड सेंटीमीटर होते हैं। तो मैं क्या कर लेता हूँ, एक स्केल ड्रॉ कर लेता हूँ जो कितनी है, हंड्रेड सेंटीमीटर की है।
100 सेंटीमीटर की स्केल है। उसमें 8 मीटर पे, 8 सेंटीमीटर पे क्या किया है, एक कैंडल को बर्न किया है, इस कैंडल को बर्न किया है। Okay, was a focus on a white screen place at a 92 centimetre. ये 92 सेंटीमीटर पे एक स्क्रीन रखी है जिसके ऊपर उसको क्या किया गया है, फोकस किया गया है। Using a converging lens place at a eight, place at a 50 centimetre, 50 centimetre मतलब इसके आधे में क्या किया, किया गया है, एक कन्वर्जिंग लेंस को रखा गया है, एक कन्वर्जिंग लेंस को वहाँ पे रखा गया है। With the help of this data find the focal length of the given converging lens. अच्छा ओके, ये मैं मिटा देता हूँ, ये आंसर है और इसको कैसे निकालना है बताता हूँ। देखो अब इसमें क्या कर रहा है, अपने को फोकल लेंथ निकालनी है। अब बेसिकली मुझे एक बात बताओ, यहाँ पर से इतना डिस्टेंस कितना है, ये 8 सेंटीमीटर है, ओके 8 सेंटीमीटर है। यहाँ से इतना डिस्टेंस कितना है, ये 50 सेंटीमीटर है, तो यहाँ से इतना डिस्टेंस कितना हुआ, 50 सेंटीमीटर हुआ ना। ये किसने, कितने भी सेंटीमीटर पे रखी है, 92 सेंटीमीटर पे रखी है। मतलब कि मैं अगर बात करता हूं यहाँ से इतने डिस्टेंस की, अगर 50 में से 8 निकाल दो तो कितने बचेंगे, 42। तो इतना डिस्टेंस कितना हुआ, 42 centimetre. Same as it is इतना सेंटर क्या हुआ, 42 सेंटीमीटर। और मैंने बताया 2F जो होती है, जो हमारा आर होता है वो कितना होता है, focal length, radius of curvature कितना होता है, टू, टू एफ कितना होता है। अब देखो ये अगर 2F पकड़ू और ये एफ पकड़ता हूं, प्राइम प्राइम, ये एफ और ये 2F prime, sorry 2F। अब यहाँ से जब लाइट जा रही है तो इतना डिस्टेंस अगर 2F है तो इतना, इतना डिस्टेंस क्या होगा, एफ बाई टू होगा, बिल्कुल होगा सर, एफ बाई टू होगा। तो अगर मैं 42 डिवाइडेड बाई 2 करता हूं तो मुझे आंसर क्या मिलेगा, 21, 21 मिलेगा। तो यहाँ पर जो इसकी फोकल लेंथ है, ये जो फोकल लेंथ इतनी होती है, फोकल लेंथ है वो कितनी मिलेगी, 21 सेंटीमीटर। देखो मुझे कोई फॉर्मूला लगाने की जरूरत नहीं पड़ी, सिंपली मैंने क्या किया, इमेजिन किया और डाटा ड्रॉ किया। और हमेशा ये याद रखो कि न्यूमेरिकल जब भी टफ जाए तो उसको ड्रॉ करो, ड्रॉ करने के बाद में वो इजीएस्ट हो जाता है। मैं बढ़ता हूँ आगे और देखता हूँ पावर ऑफ लेंस क्या होता है। बेसिकली पावर ऑफ लेंस जो होता है वो रेसिप्रोकल होता है फोकल लेंथ का। अब अगर जनरलाइज फॉर्मूला देखो तो वो होता है P upon P is equal to one upon F. But मैं ये आपको बताऊँगा कि आप इसको इस तरह लिखो, 100 अपॉन एफ, ठीक है। वैसे भी फोकल लेंथ जो होती है वो सेंटीमीटर में दी जाती है, कन्वर्जिंग फैक्टर करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, 100 अपॉन एफ किया जाए, किया जाए तो। इसका जो ऐसा यूनिट होता है वो होता है डायप्टर। अगर एक डायप्टर मैं पकड़ता हूं तो वो एक फोकल लेंथ 1 मीटर के बराबर होगी, फोकल लेंथ के 1 मीटर के बराबर होगी। Also power of a convex lens is a positive and the power of a concave lens is a negative. हमेशा हमेशा कॉन्केव लेंस की पावर जो होगी वो निगेटिव रहने वाली है और कॉन्वेक्स लेंस की क्या होगी, पॉजिटिव होगी। अगर मैं यहाँ पर कंसिडर करता हूं कि मैं एक ये, एक ये स्केल ले लूं, फिर एक ये ले लूँ, ऐसी दो तीन लेंस ले लूँ और मुझे इसकी अगर पावर निकालना हो तो ये हो गई मेरी P1, P2, P3, P4, P5। अगर पावर निकालो P1 minus P2 plus P3 minus P4 plus P5, इस तरह इस तरह मैं क्या निकालूंगा, इसकी पावर निकालूंगा एवरेज के थ्रू। अब इसी के साथ साथ मुझे एक बात बताओ यार, ये जो जितनी भी लेंसेज है ये बनाई कैसी जाती है? ये तीन टाइप के मटेरियल से बनाई जाती है, एक तो प्लास्टिक, एक तो पॉलीकार्बोनेट, एक तो हाई इंडेक्स। हाई इंडेक्स में जो वेट होगा, वेट होगा वो ज्यादा होगा, उसकी क्लियरिटी ज्यादा होगी और प्राइस भी ज्यादा होगी। बट उसी के साथ में पॉलीकार्बोनेट जो तुम्हारे चश्मे में लगे होते हैं उसकी वजह से क्लियरिटी भी अच्छी होती है, प्राइस भी सफिशियंट होता है और लाइट वेट भी होता है। बट तुम plastic, plastic as a lens use नहीं कर सकते क्योंकि ये लाइट वेट है बट क्लियरिटी नहीं है, बट वो प्राइस भी कम है। और लेंसेज में अगर जब भी हम बनाते हैं तो पॉलीकार्बोनेट ज्यादातर यूज होता है, each with at the unique optical property and the application. हर एक चीज के अलग-अलग प्रॉपर्टी होती है, अलग-अलग एप्लीकेशंस होते हैं लेंस मटेरियल के अंदर। आप तुम कभी भी चश्मा बनाने जाओ तो वो बोलेगा फोटोसिन के ग्लास ले लो या प्राइमरी ग्लासेस ले लो जिसमें क्रैशेस वगैरह आते हैं। जो प्राइमरी ग्लासेस होते हैं वो प्लास्टिक से बने होते हैं, जो फोटोसिन के ग्लासेस होते हैं वो पॉलीकार्बोनेट से बने हुए होते हैं। तो ये चीजें होती है लेंस मटेरियल को बनाने के लिए, और ये सारे लेंस मटेरियल बनाई जाती है प्लास्टिक का, पॉलीकार्बोनेट का यूज करके। अब इसमें अगर मैं देखूं तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स जो होता है वो होता है नीटा से डिनोट होता है, और वो हमेशा वन होता है, कांस्टेंट होता है, वो हमेशा कांस्टेंट होता है। बट ये रिफ्रैक्टिव इंडेक्स के भी दो टाइप होते हैं, एक होता है एब्सोल्यूट और एक, एक होता है एब्सोल्यूट वाला और दूसरा जो होता है वो होता है रिलेटिव वाला। और जो एब्सोल्यूट वाला होता है उसमें तुम्हें सेकंड मीडियम पता नहीं होता, उसमें क्या होता है फर्स्ट मीडियम तुम्हें पता होता है एयर है, और सेकंड मीडियम क्या होता है तुम्हारा अननोन होता है, तब जाके वो क्या होता है एब्सोल्यूट होता है। बट अगर रिलेटिव की बात किया जाए तो रिलेटिव में तुम्हें दोनों भी मीडियम पता नहीं होते कि मीडियम पहला कौन सा है और दूसरा कौन सा है। क्वेश्चन सॉल्व करते हुए याद रखना, क्वेश्चन सॉल्व करते हुए जब भी पूछा जाए कि अगर पहला मीडियम एयर, एयर दिया हुआ है तो वह एब्सोल्यूट की बात कर रहे हैं, अगर मीडियम की बात नहीं की गई है तो वो किसकी बात कर रहा है, वो रिफ्रैक्टिव, जो रिलेटिव रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है उसकी बात कर रहा है। अगर मैं इसके फॉर्मूला की बात करता हूं तो neta is equal to V V C upon V V. अब इसको अगर फॉर्मुलेट करूं तो सी बाय we, और सी क्या है हमारे क्रिटिकल वेलोसिटी ऑफ लाइट है जो वैक्यूम के अंदर है, और वी जो है हमारा जो मीडियम के अंदर लाइट की वेलोसिटी होने वाली है वो होने वाली है। और इसी को निकालते टाइम पे नीटा एक्स और नीटा वाई में निकालते हैं, ठीक है, नीटा एक्स और नीटा वाई में निकालते हैं। हम जब एग्जांपल सॉल्व करेंगे इसके तब देखेंगे, बट उससे पहले हम स्नेल्स लॉ देख लेते हैं कि स्नेल्स लॉ क्या बोलता है। कि स्नेल्स लॉ बोलता है भाई sine of I upon sine of R is always equal to neta.
Is always equal to neta. Snell's law state that the ratio of the angle of incident and the angle of refraction is equal to the refractive index. ये बोलता है स्नेल्स लॉ। देखो यहाँ पे, और जब भी कोई भी लाइट एक मीडियम से दूसरे मीडियम में जा रही है तो वो स्पीड चेंज कर रही है, उसकी वेलोसिटी चेंज कर रही है, और यही वेलोसिटी शो करता है स्नेल्स लॉ। अपन इसको डायरेक्ट अप्लाई करेंगे क्वेश्चन के अंदर। अगर मैंने दिया हुआ है कि एक रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है एक्स, मतलब कि नीटा एक्स दिया हुआ है मेरा 1.5, और दूसरा जो नीटा वाई दिया हुआ है वो दिया हुआ है वो दिया हुआ है 2.0, और मुझे क्या बोला है, नीटा निकालने को बोला हुआ है, नीटा एक्स वाई निकालने को बोला हुआ है। अब बेसिकली नीटा एक्स की अगर मैं बात करूं तो वो क्या होगा, सी बाय वी एक्स होगा, और नीटा वाई की बात करूं तो वो सी बाय वी वाई होगा। अगर मेरे को क्या करना है, दोनों का मल्टीप्लिकेशन करना है, मतलब दोनों को डिवाइड करना है, रेशियो निकालना है, तो रेशियो कैसा निकलेगा बताओ। और रेशियो निकालते हुए मैं तुम्हें एक चीज बताना भूल गया यहाँ पे, आई एम वेरी सॉरी, कि हमेशा जो नीचे का नीचे का मीडियम होगा उसको हमेशा ऊपर रखना है, जो हायर जो नीचे का होगा उसको हमेशा ऊपर रखना है, जो ऊपर का होगा उसको नीचे रखना है। मतलब कि एन एक्स अगर ऊपर हो, एन वाई हो, तो इसका रेशियो कैसा आएगा, N Y upon N X, इस तरह आएगा। ठीक है, तो हमें यहाँ पर वही अप्लाई करना है। तो मैंने यहाँ पे अप्लाई कर दिया, तो एन वाई क्या है मेरा, सी बाय वी वाई है, और यहाँ पे एन एक्स क्या है मेरा, सी बाय वी एक्स है। सी से सी काट दो, V Y upon V X बचा। Put the value and get your answer. और मुझे नीचे कमेंट में भी करना है कि आंसर क्या आया है। बट तो आगे और देखते हैं हम, a convex lens has a focal length 0.2। Okay, अब P का मुझे फॉर्मूला पता था 1 अपॉन एफ है, और मैं इसको कैसे लिखता हूँ, 100 अपॉन एफ। अब इसको लिखने की जरूरत नहीं है क्योंकि यहाँ पे मीटर में दी गई है, तो मैं लिख लूंगा 1 अपॉन फोकल लेंथ कितने, 0.2, और इसकी पावर निकालना है, इसका सिंपली डिवाइडेशन कर दो, कितना आएगा यहाँ पे, 5 आएगा। इसकी पावर क्या हुई, 5 डायप्टर हो गई, 5 डायप्टर इतनी वैल्यू हो गई। अब इसी के साथ साथ में हम इस यूनिट को करते हैं खत्म। मिलेंगे एक नए इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ में, तब तक के लिए बने रहे चैनल के ऊपर। Stay tune and bye bye.